नमस्कार, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम plumbum metallicum homeopathic दवा के फ़ायदे और उपयोग के बारे में जानेंगे। वीडियो को पूरा अवश्य देखें ताकि आप पूरी तरह से समझ पाएँ। तो आइए समझते हैं। जो लोग पेंटिंग का या छापे खानों में कंपोजिंग का काम करते हैं, उन्हें दिन रात शीशे के संपर्क में आना पड़ता है। नए पेंट हुए मकान में सोने से अनेक व्यक्तियों को पेट दर्द होने लगता है, जिसे शीशे का दर्द कहा जा सकता है। कंपोजिंग का काम करने वाले को इसी प्रकार का पेट दर्द तथा अंगों का पक्षाघात पाया जाता है। नए पेंट हुए मकान में पेंट का क्या सूक्ष्म तत्व है जो मनुष्य को रुग्ण कर देता है, या शीशे के टाइप में क्या सूक्ष्म तत्व हैं जो कंपोजिंग का काम करने वाले को पक्षाघात की तरफ ले जाता है? इसका उत्तर सिवाय इसके क्या हो सकता है कि शीशे के सूक्ष्म अणु जो माइक्रोस्कोप से भी नहीं देखे जा सकते, व्यक्ति के जीवनी शक्ति पर आक्रमण करते हैं और पेट दर्द या पक्षाघात सी अवस्था उत्पन्न कर देते हैं। होम्योपैथी की दृष्टि से वे शीशे की परीक्षा सिद्धि अर्थात प्रूविंग के शिकार हो रहे होते हैं। किसी रोग में इस प्रकार के लक्षणों के उत्पन्न हो जाने पर plumbum metallicum लाभदायक सिद्ध होता है। अब मैं plumbum metallicum के और क्या फायदे हैं एक एक करके समझाता हूं। पेट दर्द के साथ रोगी अनुभव करता है कि पेट की पेशी को किसी ने पीछे पीठ की तरफ खींच रहा है। पेट दर्द ऐसा होता है मानो पेट को कोई पीछे से रीढ़ की हड्डी की तरफ रस्सी से खींच रहा होता है। यह खिंचाव या तो सिर्फ अनुभूति के रूप में होता है या तो पेट सचमुच पीछे की ओर पिचक जाता है और पीठ के साथ लग जाता है। दर्द से रोगी बेचैन हो जाता है। दर्द अगर नीचे की तरफ फैलता है तो पाँवों में ऐंठन होती है, ऊपर की ओर फैलता है तो ये बेहोशी सी आ जाती है। रोगी अपने शरीर को लंबा फैलाने की कोशिश करता है परंतु किसी करवट उसे चैन नहीं मिलता। इस दर्द के साथ प्रायः कब्ज रहती है। पेट दर्द में इसका मुख्य लक्षण दर्द के साथ पीठ, जो दर्द के साथ जो पेट है उसका पीठ के साथ सट जाना होता है। पेट का दर्द में बेलाडोना, कोलोसिंथ, क्यूप्रम मेट, मैगफॉस अर्थात मैग्नीशिया फॉस और डायोस्कोरिया में भी पेट दर्द में दिया जाता है, परंतु इन सब में क्या-क्या भेद है एक बार समझना जरूरी है, तो मैं जल्दी जल्दी समझा देता हूँ। अच्छा, अब देखिए कि बेलाडोना का पेट दर्द कैसा होता है। तो यह चलता फिरता पेट दर्द है जो यकायक आता है, यकायक चला जाता है। रोगी ऐसा अनुभव करता है मानो पेट में कील घुसेरी जा रही है। थोड़ी भी स्पर्श से दर्द बढ़ जाता है। रोगी पेट दर्द के स्थान को छूने नहीं देता, परंतु जोर से दबाने से उसे आराम आता है। ऐसे में बेलाडोना।
अच्छा, कोलोसिंथ का पेट दर्द कैसा होता है? तो यह पेट दर्द प्लम्बम जो मेटालिकम है उसके दर्द जैसा ही है, जो कि नाभि प्रदेश के केंद्रीय स्थान से उठता है, वहां से उठकर सारे पेट में या छाती तक फैल जाता है। रोगी ऐसा अनुभव करता है मानो उसकी आंतें पत्थरों की दो पाटों में पिसी जा रही है। रोगी दर्द से दोहरा हुआ जाता है। दोहरा होने से पेट जब दबाव पड़ता है पेट में तब उसे आराम आता है। अगर रोगी किसी सख्त वस्तु से पेट को भी दबाता है तो पेट दर्द हल्का पड़ जाता है, उसे आराम मिल जाता है। तो ऐसे में कोलोसिंथिस। क्यूप्रम मेट का दर्द, तो इसमें पेट में भयंकर ऐंठन पड़ती है। आंतों के एक अंश से दूसरे अंश में घुस जाने पर जो भयंकर पेट दर्द होता है, जिसमें रोगी की चीखें निकल जाती है, उल्टी से महसूस होती है, उसमें यह औषधि आश्चर्यजनक कार्य करता है। मैग्नीशिया फॉस का पेट दर्द, तो इसका दर्द सेंक से, टांगों को सिकोड़ कर लेटने से, दबाने से पेट को ठीक रहता है, परंतु विशेष लक्षण है कि सेंक से दर्द में कमी, तो ऐसे में मैग्नीशिया फॉस। तो करीब करीब मैंने सभी का पेट के दर्द में क्या क्या लक्षण है मैंने बताया है। plumbum metallicum के आगे का लक्षण, तो धीरे धीरे होने वाला पक्षाघात। यह पक्षाघात धीरे धीरे बढ़ता है। त्वचा की, आंतों की, मूत्राशय की, मन की शिथिलता बढ़ती जाती है। पहले भिन्न भिन्न अंगों का और अंत में संपूर्ण शरीर का पक्षाघात हो जाता है। ऐसे में plumbum metallicum लाभ करेगा। आगे का लक्षण कि त्वचा की शिथिलता या संवेदनशीलता का ह्रास। रोगी की त्वचा की संवेदनशीलता धीरे धीरे कम होती जाती है। उदाहरण के लिए देखिएगा कि साधारण तौर पर अगर किसी व्यक्ति की चूंटी काटी जाए तो वह झट प्रतिक्रिया करता है, परंतु प्लम्बम के रोगी को चूंटी काटी जाए तो थोड़ी देर बाद वह कहता है ओह। इससे स्पष्ट है कि उसकी संवेदनशीलता शिथिल पड़ती जा रही है। अंगुलियां शून्य पड़ने लगी है, हथेली और पांव के तलवे शून्य होने लगे हैं, त्वचा में भी शून्यपन आने लगता है। शरीर के अन्य जो अंग हैं सब अंगों का काम धीमा पड़ने लगता है। स्नायु संस्थान पहले जैसी सजगता के से काम नहीं करता, मांसपेशी भी अपने काम में ढीली पड़ जाती है। इस प्रकार शुरू में हल्का पक्षाघात दिखलाई देता है, जो ऐसा जैसा मैंने बताया, किसी किसी अंग में शून्यपन आने लगता है, ऐसा दिखेगा, और अंत में पूर्ण पक्षाघात अर्थात पैरालिसिस हो जाता है। तो त्वचा की शिथिलता, संवेदनशीलता का ह्रास में भी plumbum metallicum बहुत लाभ करता है, जैसा जैसा मैंने लक्षण बताया। आगे का लक्षण है कि कलाई गिर जाती है, अर्थात व्रिस्ट ड्रॉप। इसका भी त्वचा की शिथिलता से ही संबंध है। रोगी की वे मांसपेशियां जिनकी शक्ति से हाथ या पांव को इच्छानुसार घुमाया फिराया जाता है, शिथिल पड़ जाते हैं और हाथ की मांसपेशी की शिथिलता के कारण रोगी की कलाई गिर पड़ती है। वह हारमोनियम तथा पियानो नहीं बजा सकता, कलम हाथ में लेकर अच्छे से लिख नहीं सकता, उंगलियों को इच्छानुसार संचालन नहीं कर सकता। जब मांसपेशी से अधिक काम लिया जाता है तब भी थक जाने के कारण वह काम नहीं कर सकता। थकी हुई हालत में भीग जाने से भी मांसपेशियां जवाब दे देती है। ऐसी हालत में रस्टॉक्स लाभ करता है, परंतु रस्टॉक्स दीर्घगामी औषधि नहीं है। हल्के रोगों में इसका उपयोग किया जाता है। गहरे तथा क्रॉनिक लक्षणों में plumbum metallicum से ही लाभ होगा। थोड़ा बहुत है, एक्यूट है, रस्टॉक्स अच्छा कर देगा। गहरा है, काफ़ी दिनों से है, बहुत क्रॉनिक है, गहराई तक घुस चुका है, plumbum metallicum यूज कीजिएगा। आंतों की शिथिलता अर्थात कब्ज में इस औषधि की चरित्रगत शिथिलता का प्रभाव आंतों पर भी पड़ता है, जिससे आंतें शिथिल हो जाती है, मल को बाहर नहीं धकेल सकती, आंतों में मल सूख जाता है, मल की गांठें पड़ जाती हैं, वह भेड़ की मेंगनी की तरह का हो जाता है। ओपियम में भी ऐसा गठीला मल पाया जाता है। ओपियम के रोगी को ऊंघाई रहती है, प्लम्बम में स्नायविक शिथिलता रहती है। अगर प्लेटिना के लक्षणों पर कब्ज में लाभ ना हो तो plumbum metallicum से लाभ हो जाता है। अगर गुदा में खुश्क मल अर्थात बहुत सूखा मल बहुत सा इकट्ठा हो जाए और गुदा की मांसपेशियों की शिथिलता के कारण वह ना निकले तो plumbum metallicum से मल बाहर आ जाता है। सख्त कब्ज की बहुत ही उत्तम मेडिसिन है plumbum metallicum. मूत्र द्वार की शिथिलता अर्थात पेशाब रुक जाना। शिथिलता का मूत्र द्वार पर प्रभाव पड़ने पर रोगी का पेशाब रुक जाता है। डॉक्टर कैंट एक स्त्री जो रोगिणी थी उसका उल्लेख करते हुए लिखते हैं कि वह दो दिन तक बेहोशी में पड़ी रही और इस अरसे में उसका पेशाब रुका रहा। प्लम्बम की उच्च शक्ति की एक मात्रा से वह होश में भी आ गई और उसका पेशाब भी आने लगा। शक्ति की बात कर लेते हैं तो थर्टी शक्ति, दो सौ शक्ति, three C H, six C H में बिल्कुल plumbum metallicum को उपयोग किया जा सकता है। एक्यूट केस है, थर्टी पोटेंसी में दो बूंद दिन में तीन बार ले सकते हैं। क्रॉनिक है, दो सौ पोटेंसी हफ्ते में एक बार लेंगे तो आपकी समस्या पूरी तरह ठीक हो जाएगी। दो तीन दिन आप डेली ले लें, जैसे आराम मिले तो हफ्ते में दो बूंद दो सौ पोटेंसी का ले लेंगे। तो समस्त समस्या जो मैंने बताया है plumbum metallicum से रिगार्डिंग, उसके लक्षण, उन सब में बहुत ज़्यादा आराम प्राप्त होता है। अगर मेरा यह वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और किसी का भला हो इसके लिए वीडियो को शेयर अवश्य कर दीजिएगा।
आशा है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर समझने में परेशानी आ रही हो या आप ट्रीटमेंट करवाना चाहते हैं या आप अपने एड्रेस पे दवा मंगवाना चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सएप नंबर nine double zero six two four two six five eight पर भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। दवा आपको किसी भी होम्योपैथिक शॉप पर मिल जाएगा। दो दवा लेने के बीच हमेशा पंद्रह मिनट का गैप दें। खाना खाने के आधे घंटे पहले या आधे घंटे बाद ही दवा लें। कच्चा प्याज और खट्टी चीज़ों का सेवन ना करें। W S I, Reckeweg, S B L, Edel किसी भी कंपनी की दवा आप ले सकते हैं, सभी अच्छी है। धन्यवाद।